नमस्कार। सर्दी बढ़ चुकी है, कड़ाके की ठंड में जनजीवन अस्त व्यस्त है और अभी भी सूर्य देवता का दर्शन करना बड़ा मुश्किल हो रहा है लोगों के लिए। और इसी को लेकर आज हम डॉक्टर नीरज के पास यहाँ पहुँचे हैं, जो होम्योपैथिक के फिजिशियन हैं। और सर्दी को लेकर जो बच्चे हैं, बुजुर्ग हैं, युवा हैं, उनमें क्या-क्या समस्याएं आ सकती हैं और क्या-क्या सावधानियां बरतनी चाहिए इस मौसम में, उसको लेकर आज हम बात करेंगे। डॉक्टर साहब, पहले तो आपका बहुत-बहुत स्वागत
थैंक यू आपका आने के लिए।
है। डॉक्टर साहब, सर्दी के अंदर क्या-क्या सामान्यतः बीमारियां जो लोगों को परेशान कर सकती हैं और जो घातक भी हो सकती हैं, वो क्या-क्या?
देखो, जनरली क्या रहता है, जैसे जैसे अभी ठंड आई है, बहुत ज़्यादा एकदम से ठंड बढ़ी है एकदम से, तो ठंड में देखो मेन इशू रहता है कि जैसे जो बच्चे एलर्जिक्स होते हैं ज़्यादा, छोटे बच्चे हो गए या जो पुराने ओल्ड एज के पेशेंट्स हो गए, जो सीओपीडी वाले लंग्स के हैं, तो उनके लिए हम लोग ये कहते हैं कि आप अपने आप को आइसोलेटेड रखें, बाहर मत टहलें, वॉक करें। इवन मैं जो ब्लड प्रेशर वाले जो केसेस होते हैं, सर्दियों में ब्लड प्रेशर शूट करता है। जैसे हम लोग ठंड में सिकुड़ते हैं, हमारी आर्टरीज भी थोड़ी सी सिकुड़ती है, उसकी वजह से ब्लड प्रेशर अप करता है। तो हम ये कहते हैं पेशेंट्स को कि अपने बॉडी को वार्म रखें, अगर सनलाइट निकलती है तो बाहर निकले, अदरवाइज अपने आप को आइसोलेटेड रखें और बॉडी को वार्म रखें और प्रॉपर अपना मेडिकेशन लेते रहें। बच्चों के लिए हम लोग कहते हैं, आजकल बच्चे बहुत केसेस आ रहे हैं हमारे पास, खांसी, जुकाम, लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, उसका रीज़न ही यही है because of smog. Plus smog है तो उसमें हम लोग पेशेंट्स को कहते हैं आप ठंडी हवा से बचाइए और कॉन्टैक्ट से और ड्रॉपलेट इन्फेक्शन से बचाइए। कभी भी आपने देखा होगा रोज़ हेल्थ उसमें बुलेटिन्स आती रहती हैं, आजकल खांसी, जुकाम, अस्थमैटिक के बच्चे और जो केसेस है बहुत बढ़ गए हैं, उसका रीज़न यही है स्मॉग, ठंडी हवा। तो ब्लड प्रेशर वाले, इवन जो ऑटो इम्यून डिसीज़ वाले होते हैं, उनको भी अपनी प्रिकॉशंस लेनी होती है इस ठंड के अंदर, क्योंकि वो ऑटो इम्यून डिसीज़ वाले हैं, उस चीज़ में भी उनको दिक्कत आती है। तो जो किडनी वाले केसेस हैं, जो डायलिसिस वाले हैं, इवन जो डायबिटिक है, डायबिटिक वालों का इम्यून सिस्टम वीक होता है, तो उनको भी ठंड में हम लोग कहते हैं अपने आप को आइसोलेट रखें, भीड़ भाड़ एरिया से बचिए और अपने बॉडी को वार्म रखिए आप लोग।
डॉक्टर साहब, गर्भवती महिलाएं ऐसे सर्दी में उनके लिए क्या हिदायत है, क्योंकि अब जो ठंड का है वो चरम पे है अपना।
बेसिकली जो प्रेग्नेंट वुमेन्स होती है उनके लिए हम लोग यही बोलते हैं कि आपको कोई कफ एंड कोल्ड नहीं होना चाहिए। कफ एंड कोल्ड अगर होगा तो वो चीज़ें आपको कहीं ना कहीं आपको दिक्कत कर सकता है। तो अगेन वही बात जैसे मैं सबके लिए बोल चुका हूँ, ब्लड प्रेशर के लिए, ऑटो इम्यून डिजीज़ वालों के लिए या अस्थमैटिक या जो एलर्जिक जो पेशेंट्स होते हैं, कि अपने आप को आइसोलेट रखें, बॉडी को वार्म रखिए, जहाँ आपका सराउंडिंग है, आपका रूम है, उसको वार्म रखिए। वही आपकी प्रेग्नेंट वुमेन्स के लिए भी अपना आप ध्यान रखिए थोड़ा सा।
युवा हैं जो, उनको अभी भी महसूस नहीं होता कि ठंड से हमें बचना चाहिए, तो ऐसे युवाओं को क्या कहना चाहेंगे जो अभी भी अपने आप को सेफ नहीं कर रहे।
बिल्कुल, आपने ठीक बात कही। जनरली क्या रहता है, युवा जो लोग होते हैं वो थोड़ा-सा डिफरेंट एक कैटेगरी है उनका। तो मैं तो ये कहूँगा अगर आपको पता है कि आपके मम्मी-पापा को कोई भी अगर प्रॉब्लम है, जो हेरिडिटी चलती आ रही है, तो आपको भी वंस इन अ व्हाइल एक बार अपना ब्लड प्रेशर और बाकी चीज़ों को चेक कराइए। हम लोग कई बार क्या होता है, हर चीज़ें साइलेंट उस पे रहती हैं कि हम लोग प्रॉपर अपने उसमें चलते रहते हैं, अपना ध्यान नहीं रखते, वो बीपी शूट करता है तो उसमें आपको ब्रेन स्ट्रोक के केसेस बढ़ जाते हैं। वो केसेस ऐसे होते हैं कि सडनली एक आदमी बैठा हुआ और एकदम से गिर गया, उसको पता ही नहीं उसको ब्लड प्रेशर था। तो हम लोग ऐसे केसेस में कहते हैं आप अपने मम्मी पेरेंटल मेडिकल हिस्ट्री का ध्यान रखिए। आपकी मम्मी को, पापा को, किसी को ब्लड प्रेशर है तो अपना भी एक बार आप चेक कराइए। ब्रोंकाइटिस जनरली उन पेशेंट्स को ज़्यादा हो सकती है जो एलर्जिक्स होते हैं या फिर ओल्ड एज पेशेंट जो सीओपीडी या फिर स्मोकर्स होते हैं, स्मोकर चेस्ट जिसको कहते हैं। तो उसमें अगेन बचने के लिए रखना है, भीड़-भाड़ एरिया से बचिए। अगर आपका एक्यूआई यहाँ पे एनसीआर में हम लोग रहते हैं, एक्यूआई आपके 400, 450 के करीब जाता है, तो उसमें हम लोग कहते हैं कि अपने आप को आप बचिए, आइसोलेट करिए। आपके लिए स्मोक, पोल्यूशन, डस्ट, धुआँ सब आपके लिए ठीक नहीं है। अगर जितना आपका लंग्स में दोबारा अटैक अगर आता है वो वाला अगर, तो उस अटैक को संभालना बहुत मुश्किल होता है। तो बेसिकली हम कहते हैं आप अपने आप को आइसोलेट कर, prevention is better than cure.
बुजुर्गों के लिए इस समय जो दवाएं जिनकी चल रही हैं, चाहे वो हार्ट से संबंधित हैं या चाहे वो बीपी से हैं, तो ऐसे बुजुर्गों के लिए क्या हिदायतें हैं?
ठंड से बचना है, डस्ट से बचना है, प्रॉपर मेडिकेशंस करें, मेडिसिन छोड़े ना, जो आपके डॉक्टर्स ने मेडिसिन लिखी है उसको प्रॉपर लें, बॉडी को वार्म रखिए। और व- जैसे मैं कह चुका हूँ ब्लड प्रेशर वाले केसेस बढ़ते हैं बिकॉज ऑफ ठंड की वजह से, तो प्रॉपर मेडिकेशन, प्रॉपर अपना ब्लड प्रेशर नापे। जो लोग सीओपीडी के केसेस हैं, एलर्जी के केसेस हैं, वो अपने पोल्यूशन से बचे, ल- र- ठंड से बचिए, आप प्रॉपर मेडिकेशंस करिए, बॉडी को वार्म रखिए।
बच्चों की सेफ्टी के लिए, जो छोटे बच्चे नवजात होते हैं, उनको लिए, उनके लिए क्या कहेंगे?
प्रेग्नेंट वुमेन बेबी होता है उसका तो अगेन आपने उन छोटी सी डू एंड डोंट्स का ध्यान रखना है कि जो आपका रूम है वो प्रॉपर हाइजीनिक होना चाहिए, जो बच्चे से मिल कोई पास ना आए, बच्चों किसी को खांसी जुकाम या किसी एल्डर्स को कोई खांसी जुकाम, बच्चों के कॉन्टैक्ट से बचाइए आप। क्योंकि बच्चे का क्या होता है, कोई भी इन्फेक्शन अगर अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट आएगा तो एलर्ट या लोअर रेस्पिरेटरी बनने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो अगेन कि आप कॉन्टैक्ट से बचाइए बच्चे को, डायरेक्ट कॉन्टैक्ट से।
अच्छा डॉक्टर साहब, एक कोविड का जो नया वेरिएंट है वो भी आ चुका है और दिल्ली में भी इसके मामले 35 के आसपास देखे जा रहे हैं। सुनने में आ रहा है कि इतने लोग हैं संक्रमित अभी और वो आइसोलेट हैं, अपने घरों में ही हैं। इन इस ठंड में लोगों को ऐसे जो कोविड है और जो नया वेरिएंट है इससे बचाव और उससे जो भीड़ भाड़ है, जो जॉब वाले हैं, उन लोगों को क्या हिदायत है? कि
बेसिकली जैसे सबसे पहले हम लोग कोविड में 2020 से जैसे हम लोग सुनते आए हैं, distance and mask is the both plays very important role. ये जो नया जीनोम जो आया है, जो आया, इसके भी स्टडीज़ चल रही हैं, सब कुछ है, बट ये इतना डेंजर नहीं है, कोई हॉस्पिटलाइजेशन नहीं हुआ किसी को। और थोड़ा सा एक नया सिम्टम इसका क्या आया, डायरिया, पेट का, acute gastroenteritis, diarrhoea and vomiting फीवर है खांसी। अगेन कि उनको उस पर रखा गया है कि आप सर्वेलेंस पे रखा गया है, बट कोई हॉस्पिटलाइजेशन नहीं, कोई मोर्टेलिटी नहीं है, कोई कुछ नहीं है इसके। ठंड का प्रभाव जनरली क्या होता है, ये जो फ्लू का जो वायरस होता है हर साल बदलता है, हर ठंड में ये अपने नए नए जीनोम देगा आपको। तो ये चीज़ अगेन जैसे हम लोग कहते हैं कि ठंड है तो अपने आप को आइसोलेटेड रखें, भीड़ भाड़ से बचिए, मास्क यूज़ करें और डिस्टेंस रखिए, मेंटेन रखिए बस।
तो ऐसे मौसम में ठंड में ज़्यादा महिलाएं और जो पुरुष हैं, वो स्किन जिनकी कमज़ोर होती है, कहीं ना कहीं इफेक्ट करती है ठंड, तो ऐसे लोगों के लिए क्या
हम लोग सब उन, उन पेशेंट्स को क्या बोलते हैं, स्किन की ड्राइनेस को ख़त्म करिए और कुछ नहीं करना। जैसे जैसे ठंड आती है हम मल्टी लेयर्स कपड़े पहनते हैं, गर्म कपड़े पहनते हैं, गर्म पानी से नहाते हैं और गर्म चीज़ें खाते हैं। जो बंदा एक बार चाय पीता है शायद वो दो बार पीता होगा। तो बेसिकली बॉडी को आप अपने को लुब्रिकेंट रखिए, ड्राई मत होने दीजिए।
बचाव है सब।
इसी से बचाव।
ये थे हमारे साथ डॉक्टर नीरज, जिन्होंने काफ़ी विषयों पे चर्चा की है और जो हमारे मरीज हैं, जो हमारे इलाज के दौरान चाहे वो बीपी के हैं चाहे वो हार्ट के हैं, उन लोगों के लिए काफ़ी हिदायत दी है कि वो इस ठंड से बचने के लिए जो हिदायत डॉक्टर साहब ने दी है उस पर काम करना बहुत ज़रूरी है। ऐसी खबरों के लिए बने रहें हमारे साथ, देखते रहें ALIVE NEWS.
खबरों की विस्तार से जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और क्लिक करें बेल आइकन पर ताकि कोई भी खबर आपसे अछूती ना रह सके।